आज हम बनाने जा रहे हैं तीखी तीखी स्टफिंग के साथ बनने वाले mirch ke pakore। तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका cook with Meena Rajput blog में। तो ये पकोड़े खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बनने में भी बहुत इजी रेसिपी है। तो इसकी रेसिपी को पूरा देखने के लिए वीडियो को पूरा देखें। तो चलो फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने ये हरी मिर्ची ले लिया है, ये मैंने 250 ग्राम के करीब ले लिया है। तो आप अपने क्वांटिटी के अकॉर्डिंग ले सकते हो। तो अभी ये एक मिर्ची लेंगे हम, इसमें इसके बीच में कट लगा लेंगे। अब इसके जो हम बीज हैं वो निकाल देंगे, ऐसे हम सारे सीड्स निकाल देंगे। अब हम आलू की स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने दो आलू ले लिए थे, इन्हें मैंने बॉईल करके फोड़ लिया था अच्छे से। तो ये मैंने, आप गाइस आलू अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग ले सकते हो। तो अब इसमें हम कुछ मसाले डाल लेंगे। ये मैंने जिंजर गार्लिक को क्रश कर लिया था और मैंने एक प्याज कट कर ली थी, दो दो हरी मिर्ची कट कर ली, थोड़ा सा मैंने लिया धनिया। तो अब हम इसे डाल देंगे। तो गाइस ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना तो डाल सकते हो, वरना आप इसे बिल्कुल स्किप कर सकते हो। अब हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच के करीब डाल देंगे लाल मिर्ची, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। तो गाइस नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, आधा चम्मच के करीब डाल दिया मैंने इसमें धनिया पाउडर। अब आधा आधे से एक चम्मच डाल देंगे हम इसमें Aamchur powder. तो गाइस Aamchur powder डालने से जो हमारी स्टफिंग बनेगी वो खट्टी खट्टी बनेगी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। और ये मैं डाल दूँगी आधा चम्मच के करीब डाल दूँगी मैं गरम मसाला। तो अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, स्पून की सहायता से या हाथों की सहायता से इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो गाइस स्टफिंग में आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाला डाल सकते हो, तीखे या कम, इसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो मैं इसे हाथों से मिक्स कर लूँगी, मैं हाथों से इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो गाइस स्टफिंग में आप अचार का जो मसाला होता है वो भी डाल सकते हो, आप इसमें या टमाटर वगैरह जो खाते हो आप वो भी डाल सकते हो। अब इसे हम ऐसे तैयार कर लेंगे। तो ये हमारे आलू की स्टफिंग बनकर तैयार। अब हम कोटिंग के लिए बैटर तैयार कर लेंगे। तो दो से तीन टेबल स्पून हम ले लेंगे बेसन। तो अब इसकी इसका हम ये ले लिया हमने। तो गाइस ये आप एक कप के करीब ही बेसन ले सकते हो। अब इसमें हम डाल देंगे कुछ मसाले। तो ये आधे चम्मच के करीब डाल देंगे मैं हल्दी पाउडर, नमक डालूँगी मैं थोड़ा सा, क्योंकि हमने मसाला जो आलू की स्टफिंग बनाई उसमें ही हमने नमक डाला है। आधा चम्मच के करीब डाल दूँगी मैं लाल मिर्ची, दो तीन पिंच के करीब डाल दूँगी मैं इसमें ये खाना सोडा। तो गाइस अब इसमें हम पानी डाल लेंगे। पानी मैंने थोड़ा सा डाला है क्योंकि बेसन जो है हमें गाढ़ा गाढ़ा, इसका जो बैटर है हम गाढ़ा गाढ़ा बनाएंगे। तो हमारा बैटर बनकर तैयार है। अब हम मिर्ची में स्टफिंग भर लेंगे। तो अब हम एक मिर्ची लेंगे, एक चम्मच के करीब हम आलू की जो स्टफिंग बनाई थी वो ले लेंगे। आप इसे हाथों की सहायता से भी भर सकते हो। तो ऐसे हमने एक एक मिर्ची भरकर तैयार कर लिया, तो आप देख सकते हो। तो गाइस आप स्टफिंग इसमें ज़्यादा कम आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो हमारी सारी स्टफिंग मिर्ची में भरकर तैयार है, हमारा बैटर भी रेडी है। तो गाइस आप देख सकते हो इसमें हम ये एक मिर्ची हम इसमें डाल देंगे, इसमें अच्छे से डिप कर लेंगे हम इसे। इसे हम स्पून के साथ सहायता से डिप कर लेंगे और थोड़ा सा हम हाथों से इसे डिप कर लेंगे अच्छे से। तो गाइस आप देख सकते हो।
ऐसे हमने पूरे पे, पूरी मिर्ची पे हमने बेसन की लेयर लगा देनी है। तो गाइस बेसन हमें थोड़ा गाढ़ा ही रखना है। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम ऑयल में मिर्ची डालना स्टार्ट कर देंगे। ऑयल को हमने मीडियम फ्लेम पे रखा है। तो ऐसे हम एक एक दो दो करके मिर्ची जो हमने बैटर में लगाई है वो फ्राई करना स्टार्ट कर देंगे। तो गाइस एक बार में मैं तीन मिर्ची फ्राई कर लूँगी। थोड़ा थोड़ा हम इस पर ऑयल ऊपर से डाल देंगे। तो मिर्ची हमारी अच्छे से गोल्डन तक हमें फ्राई करनी है। तो गाइस आप देखेंगे मिर्ची हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसे हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे क्योंकि क्योंकि इसे हम दोबारा भी फ्राई करेंगे। तो गाइस आप देख सकते हो मिर्ची हमारी एकदम परफेक्टली फ्राई हो गई है। मिर्ची हमारी अच्छे से एकदम फ्राई हो गई है, आप देख सकते हो। तो हम इसे ठंडा करने के बाद थोड़े एक अब इसे हम करेंगे डबल फ्राई। तो गाइस ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, वरना आप इसे बिल्कुल स्किप कर सकते हो। तो डबल फ्राई में जो हमारे जो mirch ke pakore बनेंगे ना, वो एकदम ही क्रंची बनेंगे और इनकी लेयर जो होगी वो अलग ही लेयर निकल कर आएगी और कोटिंग जो होगी वो एकदम क्रंची हो जाएगी। तो ये डबल फ्राई में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ऑयल को हमें थोड़ा तेज़ गर्म कर लेना है और तब हमें डाल देनी है। तो गाइस ये हमारी मिर्ची बड़ा बनकर एकदम तैयार है। इसे आप कोई सी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हो, ला मीठी चटनी या फिर इसे हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। तो गाइस ये मैंने केचप ले लिया दोनों तरह की। तो ये यकीन मानिए खाने में बहुत ही टेस्टी बनी है और बहुत जल्दी बन गई है। तो इसकी रेसिपी को पूरा देखने के लिए वीडियो को पूरा देखना और वीडियो को बीच में स्किप ना करना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो पर लाइक शेयर कमेंट करें और जो चैनल पर नया हुआ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में ऐसी मेरी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस बेल आइकन दबाना ना भूलें जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो गाइस आज के लिए बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।